हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel beauty with Nilu में और मैं बोल रही हूँ नीलू। और देखिए, आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ makeup के वीडियो, दिवाली स्पेशल है जो कि। और अगर आप लोग को पसंद आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और देखिए मैं किस तरह से करूँगी अपने makeup और बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से मैंने बताया है और आप घर पे भी कर सकते हो ये makeup और बस थोड़ी सी चीज़ों की ज़रूरत होती है। और मैंने हुडा ब्यूटी का पर और लैक्मे का प्रोडक्ट का यूज़ किया है। और बने रहिए वीडियो के अंत तक और देखिए कैसे कि मैं किस तरह से करती हूँ अपनी makeup. और अभी दिवाली और त्यौहार का सीज़न है तो makeup के वीडियो मैं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे मैंने कल भी डाल कल सेल्फ थ्रेड के डाले थे और आज मैं makeup के और उसके लिए मैं पहले कवर कर लूँगी अपने आगे से बाल। मैंने अपने चेहरे को धोकर ले लिया है। और देखिए मैं किस तरह से करूँगी। आप लोग भी इस तरह से मेरे वीडियो को देखकर makeup कर सकती हैं अपने घर पे ही। और किस तरह से मैं कर रही हूँ देखिए, अपने बालों को पहले मैंने कवर किया और आगे से पिन अप पिन अप कर लूँगी बालों को। और देखिए मैंने पहले लिया है मॉइस्चराइज़र जो कि व्हील्स के हैं। और देखिए मैंने और क्या क्या यूज़ किया है प्रोडक्ट में। और पहले मैं अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र यूज़ करूँगी। और देखिए मॉइस्चराइज़र के बाद मैंने फाउंडेशन यूज़ किया है। अभी इसी तरह फाउंडेशन भी अपने चेहरे पे पूरे फेस पे अप्लाई करें अच्छे से। उसके बाद उसे धीरे धीरे अच्छे अच्छे से, अच्छी तरीके से हल्के हाथों से ब्लेंड करें। और मैंने यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा फास्ट किया है, क्योंकि नहीं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाता, इसलिए मैंने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट किया है। और जिस तरह से मैं ब्लेंड कर रही हूँ अच्छी तरह से, इसी तरह आप भी अपने फाउंडेशन को मिक्स करें। और बने रहिए, देखिए मेरे चेहरे पे किस तरह से मैंने makeup किया है। और अब मैं यूज़ करने जा रही हूँ कंसीलर। कंसीलर लगाते वक्त एक ही जगह पे आप ज़्यादा ना लगाएँ, वरना वो बहुत ही दिखने लगेंगे। इसलिए इस तरह से अप्लाई करें कि आपको ब्लेंड करते हुए वो चेहरे में अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए।
जहाँ पे डार्क डार्क एरिया ज़्यादा होता है, वहाँ पे आपको कंसीलर यूज़ करने हैं। और देखिए, मैं कॉन कॉन्टोर यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद मैं अपने सेटिंग सेटिंग पाउडर मैंने यूज़ किया है। सेटिंग पाउडर थोड़ा सा यूज़ करने से makeup जो है आपके सेट हो जाते हैं अच्छे से और इधर उधर फैलते नहीं हैं। और इसे भी आपको हल्के हाथों से ही ब्लेंड करना है। पफ के द्वारा ये सब हाथों से ना करें। और देखिए मैं किस तरह से करती जा रही हूँ अपने makeup और आईज़ पे मैंने थोड़ा सा देखिए मैंने डार्क कलर के रेडली रेड शेड पहले यूज़ किया है, रेड कलर के डार्क रेड। उसके फेस पे करने के बाद मैं आईज makeup पे करूँगी पहले। पूरे फेस पे मैंने हो गया, कवर कर लिया है। उसके बाद मैं अपने आईज पे कर रही हूँ। रेड कलर के यूनिक होते हैं तो आप किसी भी कलर की साड़ी पे आप यूज़ कर सकते हो। और ये देखिए मैंने उसके बाद डार्क मरून टाइप के जो रेड होते हैं, वो शेड मैंने यूज़ किया है। और इसके बाद मैंने लाइट सिल्वर कलर लिया है हल्का सा, उसे थोड़ा सा अच्छे से ग्लेजिंग आ जाएगा आईज पे। और देखिए अभी आ चुका है, देखा मैंने किस तरह से किया। आप लोग भी इसी तरह कर सकते हो और आपको जो पसंद है आप वो शेड यूज़ कर सकते हो। और मैंने अपनी साड़ी के हिसाब से ये शेड चूज़ किया है। और आप लोग भी अपने हिसाब से जिस कलर की आपने कपड़े पहने उस तरह के शेड यूज़ कर सकते हैं आप। और ब्रश के सहारे मैं लगा रही हूँ अभी आईब्रो। आईब्रोज में देखिए कलर कर रही हूँ और अभी किस तरह से मैंने किया अपने makeup, मेरी आईलाइनर लगा के हो चुकी है और मैं अभी काजल लगाने वाली हूँ इसके बाद। और काजल जैसे कि मैंने बोला कि मेरे हुडेड आइज़ है तो मैं ज़्यादा मोटा काजल नहीं लगाती। मैंने पिछली बार भी आइज़ के makeup वीडियो अपलोड किए थे तो हुडेड आइज़ में आप ज़्यादा डार्क काजल ना लगाएँ, वरना आप, आपके आँखें थोड़ी सी बहुत ही ज़्यादा उभरी हुई दिखने लगती है, इसलिए मैं लाइट ही लगाती हूँ। और अभी मैं अपने आइज़ पे कर रही हूँ, मस्करा लगा रही हूँ। और देखिए मैं किस तरह से अपने सारे makeup कर रही हूँ, वीडियो डाली हूँ। और आप इस तरह से खुद भी कर सकते हैं अपने अपने हिसाब से आप घर पे भी कर सकते हैं मेरे वीडियो को देखकर। और कैसा लग रहा है मेरा वीडियो ये आप मुझे बताएँ और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट करें। और एक लाइक तो ज़रूर बनती है इतनी मेहनत के बाद तो इसलिए एक लाइक ज़रूर दें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करें। और इसी तरह आप भी अपने फेस पे करें और मैं अभी लगा रही हूँ लिपस्टिक। लिपस्टिक में मैंने रेड कलर का लिप लाइनर यूज़ किया है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी पिंक कलर का लिपस्टिक, क्योंकि मेरी साड़ी के जो बॉर्डर में है इसलिए मैं पिंक कलर के, हालाँकि इस पर आप डार्क लिपस्टिक भी मैं लगा सकती थी, पर मैंने साड़ी से मैच करने के लिए पिंक कलर का लिपस्टिक लगाया है। और देखिए अभी मैं यूज़ कर रही हूँ फिक्सर, और फिक्सर यूज़ करते वक्त कभी भी अपने आइज़ को बंद रखें। और कैसा लगा मेरा यह वीडियो, और अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा कर शेयर करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और देखिए मिलते हैं अगले वीडियो में। ले बेटा कर दे अपलोड जैसा करना।